मेरा अगला पड़ाव है और सवाल है आपसे राष्ट्रहित। और राष्ट्रहित के बारे में जब बात आती है, सौभाग्यवश मैं और मेरे बिजनेस पार्टनर श्री रोमियल जी आपके मठ पे भी आए हुए हैं। मठ के अंदर की परंपरा भी देखी है, काफ़ी सुदृढ़ परंपरा रही है, राष्ट्र के लिए समर्पित भी है। और इसके अलावा हमने ये भी देखा वहाँ पे आपके जो मंदिर यानी मठ का जो शीर्ष है, शीर्ष के ऊपर एक लाइन जो लिखी हुई है, शस्त्रेन रक्षते राष्ट्रे शास्त्र चिंता प्रवर्तते। मैं चाहूँगा कि इसके ऊपर थोड़ा सा आप व्याख्यान करेंगे, क्योंकि ये लाइन अपने आप में कुछ जरूरत से ज़्यादा, इनफैक्ट बहुत अच्छी तरीके से, बहुत संजीदगी से हमारे युवाओं को आकर्षित करती है देश प्रेम के लिए, देश हित के लिए, या कहें कि राष्ट्रहित के लिए। चूंकि मेरे बिजनेस पार्टनर इजराइल से बिलोंग करते हैं, एक यहूदी समुदाय से आते हैं, जिनका दुनिया में मात्र एक देश है और जिस देश का नाम है इजराइल, आप सभी को ज्ञात होगा। अक्सर मैं वहां पे आते जाते रहता हूं और मैंने बहुत करीबी से अपने भारत देश का इतिहास, इजराइल का इतिहास, यूं कहूं कि दोनों देशों की संस्कृति को बहुत ही करीब से देखा है मैंने। जहां भारत देश को आजाद हुए एक साल पहले, यानी कि अगर मैं भारत देश की बात कहूं, 1947 में भारत देश आजाद होता है ब्रिटिश राज्य से, और ठीक मात्र एक वर्ष बाद 1948 में इजराइल, जो कि ब्रिटिश राज्य से आजाद होता है। इनके बावजूद एक देश मात्र 80 लाख की आबादी वाला देश, जो कि अपनी कला, अपनी संस्कृति के लिए जाना जाता है, अपनी हिब्रू भाषा के लिए जाना जाता है, अपनी संप्रभुता के लिए जाना जाता है, और अपने सामर्थ्य से आज के नए युग के तकनीकीकरण से और इस तकनीकीकरण के लोहे की वजह से पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया पे अपना दबदबा बना रखा है, अपना सामर्थ्य बना रखा है। दूसरी तरफ जब मैं यहां आता हूं, ये मुझे बहुत ज्यादा परेशान करती है, ये सवाल मुझे बहुत ज्यादा विचलित करता है जहां पे हमारी जो संस्कृति इतनी प्राचीन संस्कृति रही है, प्राचीन सभ्यता रही है, और हमारी पहचान यूं कहूं कि एक मजबूत अर्थव्यवस्था के रूप में, मजबूत कार्य प्रणाली के रूप में, मजबूत शिक्षा प्रणाली के क्षेत्र में, या कहूं कि एक मजबूत न्याय प्रणाली के रूप में, या एक सामर्थ्यवान देश होने के रूप में जाना जाता रहा है। कुछ दशकों से हम देख रहे हैं कि हमारी ये शक्ति क्षीण हुई है, हमारी ये शक्ति धूमिल भी हुई है, और मुझे लगता है कि हमने अपने संस्कृति को, हमने अपने भाषा को पश्चिमी सभ्यता का सबसे ज्यादा महत्व दिया अपनी भाषा या अपनी संस्कृति के ऊपर, और यूं कहूं कि पश्चिमी सभ्यता को एक तरह से गले लगाया, अपनी सभ्यता को, अपनी परंपरा को महत्व ना देकर। मेरा सवाल आपसे यह है, जहां पे तकनीकीकरण का युग है, सोशल मीडिया हावी है चारों तरफ, चारों तरफ सर्वश्रेष्ठ बनने की होड़ लगी है, वो मैं अमेरिका की बात करूं, फ्रांस की बात करूं, या फिर ब्रिटेन की बात करूं, या रशिया की बात करूं, या चाइना की बात करूं, ऐसे में हमारा देश, हमारा भारत देश अपनी पुरानी सभ्यता को लेकर, हमारी पुरानी संस्कृति को बचाए हुए और इस नई तकनीकीकरण की राह को लेकर कैसे अपने देश को एक शक्तिशाली पुनर्विस्थापित कर सकता है और विश्वगुरु बन सकता है। मैं इसके बारे में आपसे आग्रह करूंगा कि जरा इस पे प्रकाश डालें।
किसी भी राष्ट्र का, किसी भी देश का शास्त्रकारों ने दो स्तंभ माना है। वह दो स्तंभ क्या है? भारतस्य प्रतिष्ठे द्वे संस्कृतम संस्कृतिस्तथा।
जी।
प्रत्येक राष्ट्र का, प्रत्येक देश का एक संस्कृति होती है, एक गाइडलाइन होती है, उस पर यदि वहाँ के रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति उस कल्चर के अनुसार, उस संस्कृति के अनुसार अगर आचरण करता है, व्यवहार करता है, उस पथ पर, उस गाइडलाइन पर चलता है, तो उस देश का, उस राष्ट्र का विकास होता है। उसी क्रम में भारत की ये प्राचीन परंपरा रही है, भारत का मूल स्तंभ रहा है संस्कृत एवं यहाँ की संस्कृति।
जी।
संस्कृत को मूल स्तंभ इसलिए माना, उसकी उपादेयता इसलिए रखा कि संस्कृत को देववाणी कहा गया है।
जी।
यह भारतवर्ष देवताओं का देश है, यहाँ पर देवताओं का अवतरण हुआ है, देवता प्रादुर्भूत हुए हैं, इसे संस्कृत की माता है। दूसरा, संस्कृति, भारत की क्या संस्कृति है, भारतीयता का क्या पर्याय है, भारतीयता कहाँ पर अवलोकन हो रहा है,
जी।
इस विषय को अगर दृष्टिपात किया जाए तो यह भारत, यह देश विश्वगुरु का जो स्तंभ था, सोने की चिड़िया जिसको कहा जाता था, विश्व बंधुत्व का जो संदेश देता था, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का जो संदेश देता था, धर्मो रक्षति रक्षिता का जो उपाय देता था, धर्म की आप रक्षा करेंगे तो धर्म आपकी रक्षा करेगा, संस्कृति की रक्षा करेंगे तो उससे उस भारत का जो ज्योत्सना है वो प्रफुल्लित होगी, स्फुरण होगा, उसमें विकास आएगा, चमक आएगा, उन्नयन होगा।
जी। जी। जी।
अब दूसरा विषय आता है, राष्ट्र के उन्नयन के लिए, विकास के लिए एक उद्घोष प्राप्त होता है, वयम राष्ट्रे जागृयाम पुरोहिता।
जी।
वेद कहता है पुरोहिता, जो इस राष्ट्र के विभिन्न धर्मों को मानने वाले जो शीर्ष धर्मावलंबी हैं, वह राष्ट्र के विकास के लिए, राष्ट्र के उन्नयन के लिए जन जागरण करें। यानी उस राष्ट्र में, उस देश में रहने वाले जो भी प्राणी हैं, जो भी व्यक्ति हैं, उनके अंदर राष्ट्र स्वाभिमान, राष्ट्र की गरिमा, राष्ट्र की संप्रभुता उस जीव के अंदर, उस व्यक्ति के अंदर, वहां के रहने वाले लोगों के अंदर यदि कूट कूट करके भरी है तो निश्चित रूप से उस राष्ट्र का बाल बांका नहीं हो सकता है।
होना।
उस राष्ट्र को वो छोटे संख्या में हो, न्यून संख्या में हो, फिर भी अधिक संख्या वालों को परास्त करने की उनके अंदर क्षमता होती है, दक्षता होती है, क्योंकि उनके अंदर वह चीज निहित है, वह पराक्रम उनके अंदर विद्यमान है जो राष्ट्र स्वाभिमान के लिए वह दे सकते हैं, कर सकते हैं, संघर्ष कर सकते हैं। उदाहरण के लिए आप ले लीजिए, यही के जहां हम बैठे हैं वहीं के छत्रपति शिवाजी महाराज थे। उनके अंदर जो भारतीयता थी, उनके अंदर जो स्वावलंबन था, उनके अंदर जो राष्ट्रीयता की जनजागृति थी, एक छोटा सा उद्घोष में वो कहते हैं, कार्यम वा साधेयम देहम वा पातेयम।
जी।
या तो मैं अपने कार्य को सिद्ध करूंगा, इस भारतीयता की रक्षा करूंगा, भारत के स्वाभिमान की रक्षा करूंगा, अथवा अपने प्राणों को निछावर कर दूंगा। यह क्या है? भारतीयता है।
जी।
यह एक दृष्टिपात है कि हमारे सामने अगर हमारे भारत मां के वैभव को किसी ने आंख दिखाया तो उसको या तो आंख निकालेंगे और नहीं तो मृत्यु को प्राप्त होंगे।
जी।
इस तरह का स्वाभिमान, इस तरह की जनचेतना छत्रपति शिवाजी महाराज की तरह से आम जनता में, आम लोगों में, देश में रहने वाले लोगों के अंदर हो जाए तो पुनः विश्व गुरुत्व को प्राप्त करेगा भारत।
जी।
फिर सोने की चिड़िया भारत को कहा जाएगा। पूरे विश्व को दिशा दशा बदलने का कार्य भारतवर्ष करेगा। यदि इस तरह की स्वाभिमान युवा पीढ़ी को प्राप्त हो जाए, यहाँ के रहने वाले लोगों को प्राप्त हो जाए, तो निश्चित है कि यह भारत अखंड भारत की ओर अग्रसर होगा।